सोलन वेपार मंडल में पिछले कई दिनों से दो गुटों में खिंचता नहीं चल रही है इस समय एक पुरानी और एक नई कारेकारणी अपने अपने आपको संवेधानिक रूप से साबित करने में तुली हुई है जिस कारण दोनों गुट इस समय वर्चस्वी की लड़ाई भी लड़ रही है अब इस जंग में सोलन शेहरी कांगरेस भी कूद पड़ी है शेहरी कांगरेस के अदेख्श अंकर सूद ने कहा कि वे खुद एक वेपारी है और उन्हें ये समझ नहीं आ रहा है कि दोनों में से कौन असली है और कौन नकली इसलिए जिला प्रशाशन को समर्थन माग रहे हैं वेपारी दोनों गुटों को ही समर्थन दे रहे हैं क्योंकि वे किसी से बिगाड़ना नहीं चाहते हैं उन्हें कहा कि सोलन के वेपार मंडल में बने दोनों गुट भाजपा विचार धारा से जुड़े हैं इसलिए उन्हें शक है कि जिस तरह से सोलन लड़ने के अधिकार से वन चितना रहें बड़ी विडंबना है जब जब भी व्यपारी हित में व्यपार मंडल चुनाव की बात आती है जब जब भी आती है अभी तक दो बार व्यपार मंडल के चुनाव हुए है और धोनों ही बार बहुत ही मुश्किल आई है इन चुनावों को कराने के लिए पता नहीं क्यों व्यपारियों का जो हक है लोकतंतरिक हक है वोट डालना वो चुनाव में खड़े होना धोनों का हनन आई इस बारी नहीं हर बार किया जा रहा है मैं इस विशे पर काफी दिनों से चुप था परन्तु आप जब व्यपारियों से बाचीत हो रही है तो हर व्यपारी परेशान है कि हम इस व्यपार मंडल के साथ जुड़ें या हम इस व्यपार मंडल के साथ जुड़ें हमारा मानना ये है एक आम व्यपारी होने के नाते मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है एक लोगतांतरिक अधिकार जो हमें दिया गया है वोटिंग राइट जो हमें दिया गया है और एक आम वेपारी को चुनाव में खड़े होने का जो दिकार दिया गया है उसका जो है हनन नहीं होना चाहिए हर वर्ष और हर बार की भांती मेंबर्शिप होनी चाहिए कम से कम इसी बहाने लोगों का कहना है कि कम से कम इसी बहाने जो वेपारी नेता है एक बार तो कम से कम उनकी दुगान आता है और एक बार तो कम से कम उनकी समस्या सुनता है परन्तु अब कभी किसी होटल के अंदर कोई वेपार मंडल बन जा रहा है तो दूसरा धड़ा किसी और होटल के अंदर कोई और मिटिंग कर रहा है और आप सब समझते हैं कि इस समय करोना का समय है जनरल हाउस को भी बुलाना मुश्किल है चुनाव अगर कराने हैं तो उसकी प्रकरिया को करोना को देखते हुए बदलना होगा कुछ वेपारियों की वोटिंग एक दिन करानी होगी कुछ वेपारियों की वोटिंग दूसरे दिन करानी होगी या और भी कोई जो भी आइडिया जिससे की समाजिक दूरी भी न बिगड़े चुनाव भी हो वेपारियों को उनका हक भी मिले क्योंकि आज वेपारी फस चुके हैं दो गुटों के बीच में और धोनो गुट जो हैं वो भाजपस मर्थित हैं और एक गुट तो मैं कहूंगा जो हमारे भाजपस मर्थित हैं वो हमेशा ही जो हैं चुनावों का भहिशकार करते हैं और रातो रात अपने आप ही पर अब इसी तरह भाजपा की गुटबाजी व्यपार मंडल के उपर इस तरह बाज़ा है पर अब इस तरह बाज़ा है कभी एक गुटा के साइन कराता है मार्किट में कभी दूसरा गुटा के साइन कराता है तो एक आम व्यपारी किसी से भी जो है वो दुश्मनी नहीं लेना चाहेगा तो वो सब के जो है वो साइन कर देता है परन्तु मेरा मानना है कि अगर लोक्तिन तरीक तरीके से चुनाव होंगे तो सभी अपना गुप्त रूप से वोट भी करेंगे और अपना पसंदीदा परधान भी चुनेंगे